चेतक की लाइनअप के अंदर सबसे एक्सपेंसिव मॉडल है CHETAK 3201, वहीं iQube की लाइनअप के अंदर सबसे ज़्यादा बिकने वाला मॉडल है iQube 3.24 kilowatt hours. इन दोनों ही स्कूटर्स के अंदर इतनी ज़्यादा चीज़ें कॉमन है कि किसी भी बायर को कंफ्यूज कर सकती हैं और सोचने पे मजबूर कर सकती हैं कि आखिर इन दोनों स्कूटर्स में से कौन सा स्कूटर लेना सही डिसीजन साबित होगा। तो चलिए आज इन दोनों स्कूटर्स को कंपेयर करते हैं। सो आशियों को मेरा सलाम और Dil Toota Biker चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कीमत के बारे में। iQube का जो प्राइस है वो है एक लाख छत्तीस हज़ार रुपये, जबकि चेतक का जो प्राइस है वो है एक लाख सत्ताईस हज़ार रुपये। तो प्राइस के हिसाब से तो चेतक सस्ता लग रहा है, पर यहाँ पे चेतक के अंदर सॉफ्टवेयर अपग्रेड के नाम पे आपको अलग से टैक पैक खरीदना पड़ता है, जिसके लिए पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने होते हैं। तो अगर आप चेतक को पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देके टैक पैक के साथ खरीदते हो तो इन दोनों स्कूटर्स के बीच का प्राइस डिफरेंस बहुत ही ज़्यादा कम हो जाता है। अब देख लेते हैं कि इस प्राइस के अंदर दोनों ही ब्रांड्स आपको क्या-क्या ऑफर कर रहे हैं। अगर हम बैटरी की बात करें तो iQube के अंदर 3.4 किलोवाट का बैटरी पैक आता है। इसकी आईडीसी रेंज 100 किलोमीटर की है, एक्चुअल रेंज भी आपको 100 किलोमीटर मिल जाती है और इस गाड़ी को फुल चार्ज करने में 6 घंटे का समय लगता है। जबकि चेतक के अंदर 3.2 किलोवाट का बैटरी पैक आता है। इस गाड़ी की जो आईडीसी रेंज है वो एक सौ सैंतीस किलोमीटर से, एक्चुअल रेंज इसमें भी आपको 100 किलोमीटर के आसपास मिल जाती है और इस गाड़ी को फुल चार्ज करने में आपको 5 घंटे का समय लगता है। बैटरी कैपेसिटी दोनों ही व्हीकल्स के अंदर ऑलमोस्ट सेम है और इसी वजह से एक्चुअल रेंज भी दोनों ही व्हीकल्स के अंदर ऑलमोस्ट सेम है। पर रेंज एक्यूरेसी iQube के अंदर ज्यादा है, क्योंकि बहुत सारे iQube के यूजर्स ने बताया है कि टीवीएस वाले क्लेम करते हैं कि ये गाड़ी आपको 100 किलोमीटर की रेंज दे देगी और एक्चुअल में ये गाड़ी आपको 100 किलोमीटर की रेंज दे देती है। जबकि चेतक के अंदर पहले कुछ यूजर्स को रेंज ड्रॉप के इश्यूज आए थे, पर चेतक ने अपने व्हीकल के अंदर नई और इनोवेटिव बैटरी यूज करना स्टार्ट कर दिया है, तो अब ये रेंज ड्रॉप वाला इशू नहीं आ रहा है। दोनों ही व्हीकल्स में फास्ट चार्जिंग नहीं आती है, लेकिन अभी मार्केट में ये दोनों उन व्हीकल्स में से हैं जो सबसे कम पोर्टेबल चार्जिंग टाइम ऑफर कर रहे हैं। और इस बात का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हो कि iQube 0 से 80% चार्ज मात्र साढ़े चार घंटे में हो जाती है और CHETAK 3201 0 से 80% चार्ज करने में 3 घंटे 35 मिनट का टाइम लगता है। वैसे यहाँ पे ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, पर कम चार्जिंग टाइम की वजह से चेतक यहाँ पे एक बेटर ऑप्शन नजर आ रहा है। अब अगर हम मोटर की बात करें तो iQube के अंदर 4.4 किलोवाट की हब माउंटेड मोटर आती है। इस गाड़ी की टॉप स्पीड 78 किलोमीटर पर आवर है और 0 से 40 जाने में 4.2 सेकंड का टाइम लगता है। वहीं चेतक के अंदर 4.2 किलोवाट की साइड माउंटेड पीएमएसए मोटर आती है। इस गाड़ी की टॉप स्पीड 73 किलोमीटर पर आवर है और 0 से 40 जाने में 4.5 सेकंड का टाइम लगता है। बैटरी के जैसे ही मोटर कैपेसिटी में भी यहाँ पे दोनों ही स्कूटर्स में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, पर एक्चुअल डिफरेंस है मोटर के सेटअप के अंदर। यहाँ चेतक के अंदर आपको ज़्यादा यूज केस वाला साइड माउंटेड पीएमएसएम मोटर मिल रहा है, जबकि आई क्यूब के अंदर आपको हब मोटर मिलती है, जिससे खराब सड़कों पे व्हीकल चलाने पे मोटर के डैमेज होने का खतरा बढ़ जाता है। तो इस हिसाब से यहाँ पे चेतक एक ज़्यादा बेटर ऑप्शन बन जाता है। अब चलते हैं बूट स्पेस की तरफ। आई क्यूब के अंदर आपको 32 लीटर का बूट स्पेस मिल रहा है, जबकि चेतक के अंदर आपको 21 लीटर का बूट स्पेस मिल रहा है। बूट स्पेस के मामले में एक बहुत बड़ा डिफरेंस है, क्योंकि आई क्यूब के अंदर आपको ज़्यादा स्टोरेज का स्पेस मिल रहा है, जिसमें आप बहुत सारा सामान रख सकते हो, जबकि चेतक के अंदर छोटा बूट स्पेस है और चेतक में आगे ग्लव बॉक्स भी दिया हुआ है। इसके बावजूद चेतक का स्टोरेज स्पेस आई क्यूब के मुकाबले कम है और इसी वजह से यहाँ पे आई क्यूब एक ज़्यादा बेटर ऑप्शन बन जाता है। अब बात कर लेते हैं कर्व वेट और बिल्ड क्वालिटी की। आई क्यूब का कर्व वेट 118.6 केजी है, जबकि चेतक का कर्व वेट 134 केजी है। भाई वेट और बिल्ड क्वालिटी के मामले में तो चेतक सीधा सीधा विनर है, क्योंकि पहला ELECTRIC SCOOTER है जो मेटल बॉडी के साथ आता है और इसी वजह से इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। पर ऐसा नहीं है कि आई क्यूब की बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा अच्छी नहीं है, आई क्यूब की भी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, पर आई क्यूब की बिल्ड क्वालिटी चेतक के आगे थोड़ी फीकी पड़ जाती है। अब बात कर लेते हैं टायर, ब्रेक्स और सस्पेंशन की। आई क्यूब के अंदर फ्रंट में आपको 12 इंच का अलॉय व्हील मिल जाता है, डिस्क ब्रेक मिल जाता है, टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाता है, जबकि रियर में आपको 12 इंच का अलॉय मिलता है, ड्रम ब्रेक मिलता है और ट्विन शॉक एब्जॉर्बर मिल जाता है। और चेतक के अंदर भी फ्रंट में आपको 12 इंच का अलॉय व्हील मिलता है, डिस्क ब्रेक मिलता है, पर यहाँ पे आपको single side leading link suspension मिलता है और रियर में आपको 12 इंच का अलॉय व्हील मिलता है, ड्रम ब्रेक मिलता है और सिंगल साइड सस्पेंशन मिलता है। भाई यहाँ दोनों ही ब्रांड्स आपको अलॉय व्हील्स ऑफर कर रहे हैं और साथ ही दोनों ही ब्रांड्स के अंदर आगे आपको डिस्क ब्रेक भी मिल रहा है। सस्पेंशन के मामले में एक डिफरेंस है, क्योंकि आई क्यूब के अंदर फ्रंट और रियर में आपको ड्यूअल सस्पेंशन का सेटअप मिल रहा है, जबकि चेतक के अंदर दोनों ही जगह पे आपको सिंगल साइड सस्पेंशन मिल रहा है और इसी वजह से आई क्यूब को चलाते हुए चेतक के मुकाबले झटके कम महसूस होते हैं। तो ज़्यादा कंफर्टेबल राइड होने की वजह से यहाँ पे आई क्यूब एक ज़्यादा अच्छा ऑप्शन बन जाता है। अब बात कर लेते हैं ELECTRIC SCOOTER में एक बहुत ज़रूरी चीज़ की, वारंटी। आई क्यूब के अंदर व्हीकल और बैटरी के ऊपर आपको 3 साल या 50,000 किलोमीटर की वारंटी मिलती है। आप छह हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देके बैटरी के ऊपर 5 साल और 70,000 किलोमीटर की एक्सटेंडेड वारंटी ले सकते हो। और चेतक के अंदर भी आपको व्हीकल और बैटरी के ऊपर 3 साल और 50,000 किलोमीटर की वारंटी मिलती है और छह हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देके यहाँ पे भी आप बैटरी के ऊपर 5 साल और 70,000 किलोमीटर की एक्सटेंडेड वारंटी ले सकते हो। भाई वारंटी के मामले में यहाँ पे कोई भी डिफरेंस नहीं है, यहाँ तक कि एक्सटेंडेड वारंटी के लिए जो आपको प्राइस पे करना है वो भी दोनों ही ब्रांड्स के अंदर बिल्कुल सेम है, जो कि छह हज़ार रुपये है। तो यहाँ वारंटी के मामले में मामला टाई हो जाता है। अब चलते हैं डिस्प्ले की तरफ। आई क्यूब के अंदर आपको 5 इंच का एलसीडी डिस्प्ले मिलता है, जिसमें internet connectivity, Bluetooth through app, incoming call alert, OTA updates, turn by turn navigation, park assist, anti theft alert, geo fencing और क्रैश और फॉल अलर्ट जैसे फीचर्स मिल जाते हैं। जबकि चेतक के अंदर आपको 5 इंच का एलसीडी डिस्प्ले मिलता है, जिसमें आपको turn by turn navigation, Bluetooth, call and music control, reverse mode, hill hold assist और जियो फेंसिंग जैसे फीचर्स मिल जाते हैं। डिस्प्ले के मामले में चेतक ने इस मॉडल में काफ़ी इंप्रूवमेंट करी है और डिस्क ब्रेक के अलावा एक यही बड़ा डिफरेंस है CHETAK 3201 और चेतक के बाकी मॉडल्स में। लेकिन अगर आप iQube से कंपेयर करें तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ऑलमोस्ट सेम ही हैं, लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो iQube के अंदर फीचर्स थोड़े ज़्यादा मिल रहे हैं और iQube के अंदर आपको फीचर्स के लिए चेतक जैसे अलग से टैग पैक भी नहीं लेना होता। तो चेतक ने डिस्प्ले के मामले में थोड़ी इंप्रूवमेंट तो करी है, पर फिर भी अभी भी वो iQube के मुकाबले थोड़ा पीछे है। अब बात कर लेते हैं Dil Toota Biker के कंक्लूजन का। दोनों ही ब्रांड्स वो ब्रांड्स हैं जिन्होंने शुरू से ही फैंसी फीचर्स की जगह अच्छी रेंज और अच्छी बिल्ड क्वालिटी पे फोकस किया है। और यही वजह रही कि जहां मार्केट में कुछ ब्रांड्स म्यूजिक स्पीकर्स जैसे फीचर को प्रमोट करने में लगे थे, वहां ये दोनों ब्रांड्स अपनी बिल्ड क्वालिटी और रिलायबिलिटी को ही शोकेस कर रहे थे। और इसका रिजल्ट आया भी है क्योंकि मंथली बेसिस पर टोटल इलेक्ट्रिक टू व्हीलर की सेल्स लगभग उतनी ही रही है जितनी पहले थी, लेकिन इन दोनों ब्रांड्स का मार्केट शेयर अब बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। iQube के अंदर अभी भी इम्प्रूवमेंट के लिए बहुत सारी चीज़ें बाकी हैं। साथ ही जिस प्राइस के अंदर TVS वाले iQube 3.4 kilowatt variant offer कर रहे हैं वो काफ़ी महंगा लगता है। TVS को बजाज की तरह ही एक 100 किलोमीटर की रेंज देने वाले स्कूटर को 1 लाख के अंदर मार्केट में लाने की ज़रूरत है और TVS जैसी बड़ी कंपनी को अपने स्कूटर्स के अंदर हब मोटर हटा के कोई दूसरा मोटर सेटअप लगाना चाहिए, क्योंकि उनके लिए ये बहुत बड़ी चीज़ भी नहीं है। लेकिन अगर आप इन दोनों स्कूटर्स के बीच में कंपैरिजन की बात करें तो यहाँ पे मेरे हिसाब से चेतक एक ज़्यादा बेटर ऑप्शन नज़र आ रहा है। बल्कि अगर आप थोड़े और कम प्राइस के अंदर स्कूटर लेना चाहते हैं तो आप CHETAK 3202 भी देख सकते हैं। तो भाई ये तो था चेतक का TVS iQube के साथ में कंपैरिजन। अगर आपको इन दोनों व्हीकल से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऐसे ही वीडियोस के लिए आप Dil Toota Biker चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।